वेलकम टू माई चैनल आज मैं आप सभी के लिए पीनट वर्फी बना कर लाइए यह देखने में जितनी डिलीशिस है खाने में बिल्कुल काजु कतली जैसे लगती है आप इस अपने घर में जुरू ट्राइ करें और हमारी वीडियो अच्छे लगे तो प्लीज आमरे चैनल में पीस लिया है तो आप उसे कुछ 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 सेकंड के लिए अपने मिक्सी को चलाए बंद कर दे फिर उसी को मतब इसी तरह से आप अपनी अच्छी तरह से पीस लीजिए ज्यादा दे तक आप चलाएंगे तो इसमें आइल रिलीज हो जाएगा और यह देखिए फ्रे चीनी लिया है तो दो कटोरी पानी उसकिया है अब इसको अच्छी तरह से अपनी चीनी को जब तक हमारी चीनी डिजॉफ नहीं हो जाती है तब तक की इसी तरह से अम इसको चलाएंगे थोड़ा सा अब देखिए वर चीनी डिजॉफ हो चुके तो आप कैसकी फिलम को आफ कर लीजिए बिल्कुल भी आपका ओयल रिलीस नहीं होगा और देखे मैंने इसी तरह से पूरा अची तरह से आप इसमें डाल दीजे अपने मूंफली का जो आपने पेस्ट पनाया है इसी तरह से हम प्रेंट्स आप देखि सकते हैं काजू गतली बनाते है और यह चार इसके अंदर दो चमच के करीम में घी डाल रही हूं यह घरकाट घी उसकर रही हूं आप की ऑप्शन है कि आप एक चमच भी डाल सकते हैं इसमें बहुत कम लगता है और देखिए इस तरह से आप इससे बनाते रहें बिल्कुल अच्छी तरह से हमें एक खुआ फॉर्म में इसके रहें रहाती है ब्लकुल का जै रहें घमाठी तरह से बनाते हैं और बील्कुल भाइं कोई पहचान नी पाइगा कि आपने यह मूण फली से बनाया तो आप इस अपने घर में जरूँत राइक करें यह थोड़ा सब बचा दिया था देखिए थोड़ा अलाग साइड इसमी बना सकते हैं ने आप जड़तो हाई थोड़ा राह Bjक 1 बैटर द्रेश winy युझमि भाम भाम भाझ चॉक्ताम कीश्रीट में जी सीचे रीज़ने तरह जो बना है पैसे युझमि रखें करने दोटे इसके तरह आप से बेल लिए देखे इस टैप से इसके बद जो हमने चॉकलेट वाला आप देखी सकते हैं चॉकलेट वाला भी अलग से बेल लूगी इसे हम थोड़ा छोटा ही बेलेंगे फ्रेंट्स देखे मैंने इसके उपर ड्रक दिया है अब इसके बाद आपको सकती हो जायता है तो आप ध्यां दीजेए फ्रेंट्स अब मैं इसको पन्नी के सहाइता से ही इसको अच्छी तरह से फोल्ड करूंगी देखे इस तरह से याप इससे तरह से फोल्ड कर लिजे बिलकुल टाइट टाइट हमको फोल्ड करना है एकदम इस तरह से रोल बनाए के तरह से रोल बनाते रहेंगे आपस का जुक्री में बैंडों अच्छी में। काजु कतली स्टाइल की भी आप इस बर्फी को बना सकते हैं और हमने फ्रीज में 15 मिंट रखा था तो बिल्कुल सैट हो चुकी है वारी बर्फी तो अब इसे हम कट कर लेते हैं आपको दिखाई देते हैं देखें हमने इसको कट कर लिया है दोनों तरफ से अब मैं इसमें च काजु कतली जैसे लगते हैं और हलवाई स्टाइल के बनाई है और देख सकते हैं चॉकलेट फ्लेवर भी बहुत अच्छा लगता है और देखें हमारी बर्फी बनकर रैडी हो चुकी है लग रही है ना फ्रेंट्स आपको बिल्कुल रेस्टुरेंट स्टाइल तो आप इ आपी ना चाहते हैं गया घहता है और बाद युद्टön।